वेल्कम बैक टू माई चानल आज मैं जारी हूं अपनी रसोई में बनाने एकदम देशी स्टाइल में मटर बनी तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेरा वीडियो तो यहां पर मैंने ले लिया है चार बड़ा चमच ओयल का सरसो का ओयल मैंने यहां पर लिया है और फिर आठ से दस कलिया मैंने ले ले ली है जब वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने लगी है तब मैंने इसमें तीन से चार हरी मिर्ची डाल दी है और जब यह दोनों अच्छे से पक जाएंगे तब मैं इसमें डाल रही हूं प्याच यह मैंने दो से तीन बड़ा प्याच को काट के पह अब मैंने पहले से ही काटके दो बड़े टमाटर रख लिये थे अब मैं उसको भी एड़ कर दे रही हूँ और इनको सॉफ्ट होने तक मैं फ्राइ करूंगी फाइनली जब टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है तो मैं एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ और इन्हें ठंडा होने का इंतिजार करूंगी जब यह ठंडा हो गया है तब मैं इसे मिक्सर गाइंडर में डालकर इससे ग्राइंड कर लूँगी और एक पाइन पेस्ट बना लूँगी तो यह देखिए एक पाइन पेस्ट रेडी है तो तब तक ही कर लेते हैं मसाले की त्यारी तो यहां पर मैंने वन स्पून ले लिया है हल्दी है यहां जाओ प्नाट करे लेडर में नहां स्पून नहां पाइन प्राइडिए झाल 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 पनीर के देशी स्टाइल में मटा पनीर और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले और हाँ वेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले ताकि मेरी जो आने वाली वीडियोस हैं वो मिलती रहें अब जब पनीर के टुकडे मसाले के साथ अच्छे से मिक्स हो गया है तब मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रेस धनिया और उसके बाद मैं गार्निस कर दूंगे फ्रेस मिल्की मलाई से now thankyou for watching my channel bye bye and take care